हेलो गाइज, मैं हूं अमित और अभी जो आपने शुरू में वीडियो देख लिया है, आज मैं इसी वीडियो का tutorial आप सबके बीच में देने वाला हूं, जो कि इंस्टा पे बहुत ज़्यादा वायरल हो गया है। एक्सपी स्टोरी करके कुछ चैनल का नाम था, तो उसी भाई ने अपलोड किया था और मेरे को भेजा गया कल इंस्टा पे कि भाई इसका tutorial बताओ। वीडियो बनाना तो सिंपल है, पर इसका पीएनजी जो बैकग्राउंड का उसे ढूंढने में मेरे को बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई है, लेकिन ढूंढ लिया है, आप सबके लिए मैंने क्रिएट भी कर दिया है। तो चलिए सिखाते हैं कैसे करना है, बस आपको ध्यान से देखना है। और अभी तक आपने इस वीडियो के लिए लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने के बाद अच्छा लगता है ख़राब लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा कि आपको कैसा लगा। साथ में कोई वीडियो को सुझाव देना है या कुछ पूछना है तो डायरेक्ट मेरे इंस्टा पे मैसेज करें, वहाँ पे मैं आपको रिप्लाई जरूर करूँगा। और आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कीजिएगा। साथ में सेकेंड चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो उस चैनल को भी चेक कर लीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, ना कोई भूत ना कोई आत्मा, आप देखते रहिएगा हमेशा technical Mahatma. So guys, video बनाने के लिए आगे हूँ मोबाइल स्क्रीन पे, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ज़्यादा कुछ करना नहीं है, बस ध्यान से देखोगे तभी बनेगा। तो Alightmotion ऐप को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद प्लस आइकन पे टैप करके आज की इस वीडियो को हम one is to one ratio में बनाएंगे, तो इस रेशियो को सिलेक्ट करना ज़रूरी होगा, सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद टेन एटी पी में साठ फ्रेम रेट के साथ ब्लैक स्क्रीन के साथ क्रिएट प्रोजेक्ट पे टैप करना है। अब आपको क्या करना है, एक बैकग्राउंड पिक जो मैंने आप सबके लिए क्रिएट कर दिया उसे डाउनलोड करके आपको अपने मीडिया में जाना है। और यहाँ से मैंने जो बनाया है सो पिक्सल लैब में आ जाते हैं पीएनजी, यहाँ पे बैकग्राउंड जो है इसको सिलेक्ट कर लिया। इस प्रकार से ये रेडी किया हुआ है, मैंने खुद से रेडी किया है, सिर्फ पीएनजी ये सब बहुत ढूंढा तब जाके मिला, लेकिन रेडी करना मेरे को ही पड़ा है। तो ये कुछ इस प्रकार से लगा लेते हो। उसके बाद अब आपको साउंड की ज़रूरत होगी तो प्लस पे टैप करके ऑडियो से अपना साउंड ले सकते हो, नहीं तो मीडिया में चलते जो स्टेटस मैंने क्रिएट किया है तो उसी स्टेटस में से हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तो वीडियो सेलेक्ट करके फिर से सेलेक्ट करते हैं, थ्री डॉट पे क्लिक करके एक्सट्रैक्ट ऑडियो और वीडियो को सिलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर देना है। साउंड आके वीडियो डिलीट, इस साउंड को नीचे ले आएंगे, इस पिक को पूरा अंत तक कर लेना है ऐसे। जब इतना कर लेते हो तो अब आपको क्या करना है, सो यहाँ पे लेटर जिस भी नाम का या किसी के लिए भी बना रहे हो तो उसका नेम लिखने के लिए क्या करना होगा, सो यहाँ पे प्लस आइकन पे टैप करके टेक्स्ट पे जाएंगे और यहाँ से मैंने ए लिखा था तो ए लिख सकते हो, चाहे जो भी आपको मन हो वो लिख सकते हो। यहाँ से अलाइन करेंगे बीच में और इसका जो Font है सो हैंग्ड लेटर नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। और अब आपको इसके साइज़ को यहाँ से बहत्तर कर लेना है।
ये चेंज क्यों नहीं हो रहा, यहाँ पे बहत्तर कर लेना है इस प्रकार से, और इसके कलर को आपको ब्लैक कर लेना है। ब्लैक करने के बाद टिक करेंगे, टिक करने के बाद अब आपको इसे मूव करके ये जो नीचे वाला डाली है ये, इसमें आपको यहाँ पे रख लेना है, इतना पे आपको एकदम बराबर मिल जाएगा। यहाँ पे एक डॉट भी होगा हल्का सा, तो इतना पे रख लेना है। रखने के बाद अब आपको क्या करना है, इस जो मूव बटन है इस पर एक बार टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको एक डॉट शो होने लगेगा, शायद यहीं पे देख सकते हो। तो इसको, इस डॉट को आपको उठाकर यहाँ से उस जड़ में रख देना है जहाँ पे उसका टंगने वाला है। सो यहाँ पे देख सकते हो एक डॉट सा आ रहा है, और जब इतना पे रख देते हो तो उसके बाद इस बटन पे एक बार टैप कर देना है। टैप करने से लॉक हो जाएगा। अब आपको सिंपल काम करना है, यहाँ से इस लेटर को पूरा अंत तक कर देना है। करने के बाद अब आपको क्या करना है, इसमें एक आ, मतलब इफ़ेक्ट ऐड करना है, जो कि इफ़ेक्ट में आपको ऐड इफ़ेक्ट में यहाँ पे मूव एंड ट्रांसफॉर्म में चलते हैं, देखिएगा स्विंग, इसको सिलेक्ट करना है, प्लस करना है स्टैंडर्ड। यहाँ पे फ्रीक्वेंसी को आपको कम करके रख लेना है जीरो पॉइंट थ्री जीरो, तो यहाँ से हम जीरो पॉइंट थ्री जीरो रख लेते हैं। एंगल वन को माइनस में दस रखना है, तो यहाँ से हम कम करते हैं इसको भी, तो कुछ इस प्रकार से माइनस में दस। और एंगल टू को आपको प्लस में दस रखना है, तो यहाँ से हम इसको कम कर देते हैं और पक्का दस रख लेते हैं। इतना रखोगे तो आपका जो ये लेटर है सो हिलता हुआ नज़र आएगा, ऐसे देख सकते हो। और जब ये हो जाता है तो अब आपको लिरिक्स लिखना है। लिरिक्स लिखने के लिए क्या करना होगा, यहाँ से बैक हो जाते हैं, जो xml और Preset इंपोर्ट करोगे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो उसे आप इंपोर्ट करने के बाद यहाँ से ये दोनों लेयर जो है इसे ऐसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे कॉपी लेयर पे आकर यहाँ से कॉपी टू लेयर करना है। कॉपी करने के बाद बैक हो जाएंगे, फिर से बैक हो जाएंगे और अपने इस प्रोजेक्ट में आ जाते हैं। आने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद नीचे वाला जो लेटर वाला है ए, ए कॉपी लिख के इसे पूरा अंत तक कर लेना है। करने के बाद ए आपका आईडी होगा, तो आईडी एडिट पे जाकर अपना चेंज कर सकते हो। मैंने <laughs> इंस्टा का ही दे दिया है और आप चाहो तो चेंज कर लेना, फॉन्ट वही रहेगा, हैंग लेटर। और जब इतना हो जाए अब आपको लिरिक्स लिखने के लिए यहाँ पे देख सकते हो लिरिक्स आ रहा है लेकिन सही से नहीं आ रहा, तो सिंपल सा काम करना है, इफेक्ट में जाकर जो आई बटन ऑफ है इसे ऑन करना है, ये ठीक हो जाएगा। और जब ये इस प्रकार से हो जाता है, एक लाइन आप पूरा लिख सकते हो इसमें, और यहाँ से इसे कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद दूसरा यहीं से स्टार्ट होगा, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, पेस्ट करते हैं। पेस्ट करने के बाद इसका टाइमिंग देख लेते हैं, ये रहेगा चार अड़तालीस तक, ये ज़्यादा हो रहा है तो हमें क्या करना होगा, इसको सिलेक्ट करके ड्यूरेशन पे जाकर ये बटन टैप करके कट कर देना है। आगे खींचना हो तो आगे खींच सकते थे बगल वाले बटन से। जब इतना हो जाए तो यहाँ पे क्या करना है, सो इसका लिरिक्स चेंज कर देते हैं, जो आगे का लाइन है पलकों पे रह गए वो लिख लेते हैं, तो पलकों पे रह गए ऐसा लिख लिया, फॉन्ट वही सिलेक्ट कर लेना, बस इतना करोगे आपका वीडियो बन जाएगा। तो चलिए आज का tutorial आपको पसंद आया अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं थे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।